नमस्कार, Digiana News में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम कुशाग्र है और आप देख रहे हैं स्पेशल सीरीज जिसका नाम है संजीवनी। संजीवनी ये जो शब्द है ये एक्चुअली है कोई जादुई जड़ी बूटी जिसका उल्लेख हमको हमारे ग्रंथों में मिलता है। इवन रामायण में भी इसके बारे में काफ़ी कुछ कहा गया है। संजीवनी जड़ी बूटी वो थी जो कि इंसान की विकट परिस्थिति में उसे बहुत अच्छी तरीके से बाहर निकाल लेती थी। आसान भाषा में समझाऊं तो कहते हैं कि मौत के मुंह से आपको ये संजीवनी बूटी निकाल लेती थी। लेकिन अगर आज के टाइम पे संजीवनी बूटी एग्जिस्ट करती है या नहीं ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि सटीक तरीके से संजीवनी बूटी का काम करती हैं। वो है सही इन्फॉर्मेशन और अवेयरनेस। क्योंकि अगर ये दो चीज़ें नहीं होती हैं तो इंसान के दिमाग में मिसकंसेप्शन, मिस इन्फॉर्मेशन, मिथ्स ऐसी बहुत सारी चीज़ें आ जाती है जिसकी वजह से वो गलत डिसीजन ले लेता है। और कैंसर एक ऐसी बीमारी है जिसमें जिसके बारे में पता तो सभी को है, लेकिन सही इन्फॉर्मेशन इस बीमारी के बारे में बहुत कम लोगों के पास है। तो आज इसीलिए कैंसर के हर पहलू पर हम चर्चा करेंगे कि इससे बचा कैसे जा सकता है, अगर कहीं किसी को खतरा है तो कैसे हम इसे डिटेक्ट कर सकते हैं, कैसे रोक सकते हैं। तो आज हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं। सबसे पहले मैं उनका स्वागत करना चाहता हूं। सर welcome है हमारे स्टूडियो में और इस शो में।
Thank you, thank you. नमस्ते Indore.
सो, मैं बता देता हूं कि आज हमारे साथ मौजूद हैं Dr. Amit Jain ji, MBBS and MD in radiation oncology. Sir, cancer एक ऐसी बीमारी है जिसके बारे में सुना सबने है, पता सभी को है, लेकिन एक्चुअली कैंसर होता क्या है? अगर इसकी सही डेफिनेशन आसान भाषा में हम हमारी जनता को बताएं तो कैंसर होता क्या है?
कुशाग्र, हमारा शरीर बहुत छोटी-छोटी कोशिकाओं से बना होता है। ये हम सभी पढ़ते चले आए हैं अपनी बुक्स में कि हमारा शरीर छोटे-छोटे सेल्स से बना होता है।
जी।
ये सेल्स मिलकर के एक ऑर्गन बनाते हैं। नॉर्मल उस फैशन में ये कंट्रोल मैनर में बॉडी के अंदर सेल्स डिवाइड होते हैं और अंगों का विकास होता है, उसके अकॉर्डिंग हमारे शरीर की ग्रोथ होती है और डेवलपमेंट होता है। कई बार कई बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो एक्सोजीनस होते हैं, बॉडी के अंदर भी होते हैं, बाहर से होते हैं, जिनसे ये कंट्रोल मैनेज जो मैकेनिज्म है ये डिसरप्ट हो जाता है।
ओके।
जब ये डिसरप्ट हो जाता है तो ये सेल्स का प्रोलिफरेशन अनकंट्रोल्ड हो जाता है और ये हाँ, ग्रोथ उनका फिर अनकंट्रोल्ड हो जाता है और वो बॉडी के अंदर आ, ये सारे सेल्स एक ग्रुप बना लेते हैं और वो जो ग्रुप होता है एबनॉर्मल असामान्य कोशिकाओं का समूह, इसी को कैंसर बोला जाता है।
प्रोलिफरेशन यानी ग्रोथ। तो जिस जहां तक मैंने इसके बारे में पढ़ा है और लोगों से सुना है कि कैंसर में ये, जैसे हम पैरासाइट की बात करते हैं तो पैरासाइट क्या होता है कि वो आपके अंदर के जो न्यूट्रिएंट्स है, बेसिकली आपका जो खाना है वो खाने लगता है। तो क्या कैंसर सेल्स या कैंसर टिश्यू ट्यूमर भी ऐसे ही काम करता है?
डेफिनेटली ये होगा कि जब एबनॉर्मल सेल्स बहुत ज़्यादा नंबर्स में बढ़ जाएंगे, सेल्स को भी न्यूट्रंस न्यूट्रिशन का नीड होता है, वो भी प्रोलिफरेट करते हैं। जब एबनॉर्मल सेल्स भी बढ़ेंगे तो वो हमारी बॉडी के न्यूट्रिशन को करेंगे।
डिसरप्ट करेंगे, ज़्यादा इंटेक करेंगे, उसकी वजह से हमारे जो कैकेक्सिया या आप देखेंगे कैंसर पेशेंट धीरे धीरे दुबले होते चले जाते हैं, उनके अंदर नंबर ऑफ अलग अलग सिम्टम्स आते हैं।
जी जी।
तो ये स्वाभाविक है कि जब भी कैंसर होगा तो हमारे न्यूट्रिएंट्स का एक पार्ट उनके एबनॉर्मल सेल्स के पास जाएगा और एबनॉर्मल सेल्स के पास जाने की वजह से पेशेंट्स को या जिनको कैंसर हुआ है उनके अंदर एक दुर्बलता आने के चांसेस देखेंगे, इसलिए उनके अंदर एक फटीग रहेगा, कमजोरी का एहसास होगा।
नॉर्मल जो आप अपने वो चेंज उनको महसूस हो सकता है कि अगर इंसान को ये सब होता है तो जो जैसा वो पहले बिहेव करता था कि जितनी एनर्जी पहले हुआ करती थी उसके कंपैरिजन में काफ़ी कम एनर्जी और थकान महसूस कर पाएगा इंसान।
हम्म हम्म। हाँ, देखिए बेसिकली कैंसर के जो सिम्टम्स होते हैं, हम बात करें कि कोई पर्सन है वो कैसे पता चलेगा उसको कि उसको कैंसर है या नहीं है।
जी। जी।
होता क्या है कि हमारे कैंसर के साथ सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो हम फेस करते हैं, हमारे पास, हमारे इंडिया में, हमारे भारतवर्ष में ज़्यादातर लोग एडवांस स्टेज में क्यों आते हैं? क्योंकि लोग उस बीमारी को बहुत गंभीरता से नहीं लेते हैं। थोड़ा अनफॉर्चुनेट पार्ट ये है इंडिया में कि सभी लोग हेल्थ को लेकर के बहुत नेग्लिजेंस रहता है और कैंसर को लेकर तो और ज़्यादा नेग्लिजेंस होता है, क्योंकि वो मानते हैं कि आ, मेरे को तो कैंसर हो ही नहीं सकता, मेरे को तो ये बीमारी हो ही नहीं सकती।
जी।
तो इस वजह से कई बार लोग एडवांस स्टेज में आते हैं। कुछ ऐसे सिम्टम्स होते हैं जिनके बेसिस पे मुझे लगता है कि कभी भी किसी को यदि प्रॉब्लम हो रहा है तो उनको स्पेसिफिकली यदि कोई ऐसी प्रॉब्लम है तो तुरंत अपने डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए।
जी सर।
जैसे किसी के मैं बात करूं कि किसी के मुंह में कोई छाला बना हुआ है जो लगातार बना हुआ है, जो ठीक नहीं हो रहा है, बहुत लंबे समय से, कई हफ्तों से बना हुआ है, खाना खाने में कुछ अटक रहा है या खाना खाने में दर्द का एहसास हो रहा है, लंबे समय से गले में खराश है, प्रॉब्लम है, आवाज़ में लगातार परिवर्तन है, या आ, कि हम हमारे शरीर में कोई एक बॉडी के ऊपर लंप बना है, या किसी महिला की बात करें तो उनके आंचल के अंदर कोई ऐसी गांठ फील हो रही है जो लगातार बढ़ती जा रही है, स्किन के ऊपर कोई चेंजेस हैं जो लगातार चेंज हो रहा है, बढ़ रहा है, मोशन के साथ ब्लड आ रहा है या लगातार मोशन करने में प्रॉब्लम है, कब्जी बना हुआ है जो ठीक ही नहीं हो रहा है। इसके अलावा किसी लेडीज़ की बात करें, उनको कोई अनयूजुअल ब्लीडिंग है जो आ, मासिक धर्म के अलावा लगातार ब्लीडिंग का बना हुआ है जो ठीक नहीं हो रहा है, कोई डिस्चार्ज आ रहा है, या आ, किसी के आ, लगातार थकावट बनी हुई है जो अनएक्सप्लेन्ड है कि क्यों थकान रहता है, तो मुझे लगता है कि ऐसे केस में उनको इमीडिएटली अपने फिजिशियन को या एकदम डायरेक्ट कैंसर के डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं, तो हर किसी का अपना एक फैमिली फिजिशियन होता है, हमको उनको कंसल्ट करें, वो एक नॉर्मल रूटीन वर्कअप करेंगे और उसके अकॉर्डिंग फिर डॉक्टर बीमारी का आ, को डिटेक्ट करेंगे।
जी।
मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कोई भी प्रॉब्लम हो तो इनमें सबको कैंसर होगा, पर एक पॉसिबिलिटी होती है, उसको एक्सक्लूड करना बहुत ज़रूरी होता है।
जी।
तो लोग नॉर्मली इसको अवॉइड करते रहते हैं।
बिल्कुल। क्योंकि वही है पॉइंट कि ये सारी चीज़ें हैं तो उससे पॉसिबिलिटी रहती है कि पॉसिबल है कि शायद से कैंसर डेवलप हो सकता है और अर्ली डिटेक्शन हो जाए तो उसका इलाज और जो इकोनॉमिकल एक्सपेंस है वो भी काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है।
पॉसिबल है तो हाँ, डेफिनेटली।
लेकिन सर अगर हम बात करें रीजंस की कि कैंसर भी मल्टीपल रीजंस की वजह से होता है, जैसे काफ़ी सारे केसेस हैं जिसमें ये तो हमें पता ही है कि टबैको कंज्यूम करने से होता है।
हाँ,
इसके अलावा और कौन-कौन से रीजंस हैं, कारण हैं जिनकी वजह से किसी इंसान में कैंसर डेवलप हो सकता है?
कैंसर का जो ओरिजिन है वो बेसिकली मल्टीफैक्टोरियल होता है। आ, ये सही है कि सबसे ज़्यादा पेशेंट्स यदि हम देखते हैं कि कैंसर के आ, का कॉज देखा जाता है तो टोबैको या टोबैको कंजम्पशन या उससे रिलेटेड लाइक स्मोकिंग, बीड़ी स्मोकिंग, सिगरेट स्मोकिंग, ये सबसे मेन कल्प्रिट हैं जो हमको देखने को मिलता है। अल्कोहल कंजम्पशन ऑल्सो, ठीक है। इसके अलावा आ, कई बार डाइटरी हैबिट्स होते हैं, ओबेसिटी एक फैक्टर होता है। सपोज किसी के अंदर एक्सेसिव ओबेसिटी होगा तो डेफिनेटली बॉडी के अंदर बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस होते हैं। तो ये कंटिन्यूस इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन भी एक फैक्टर होता है जिसकी वजह से कोई ऐसी इंडस्ट्री में काम कर रहा है कि लाइक सपोज एस्बेस्टस इंडस्ट्री है, सिलिका इंडस्ट्री में काम कर रहा है, कंटिन्यूसली वो इस तरह की फ्यूम्स को इनहेल कर रहा है तो लंग की पॉसिबिलिटी रहेगी।
हम्म, हम्म।
तो ये बहुत सारे फैक्टर्स हो सकते हैं, पर स्पेसिफिकली यदि मैं बात करूँगा जो आ, हम देखेंगे तो टोबैको कंजम्पशन, स्मोकिंग, अल्कोहल ये सबसे ज़्यादा केसेस के साथ एसोसिएटेड रहते हैं।
जी।
ऐसा नहीं है, कई बार लोग सोचते हैं कि मेरे को तो छाला हो ही नहीं, कैंसर हो ही नहीं सकता है, है ना, क्योंकि कई बार लोगों को लगता है मैं तो कुछ ऐसा लेता नहीं हूँ।
जी। हाँ।
तो डेफिनेटली ये नहीं है कि होने की पॉसिबिलिटी नॉर्मल पॉपुलेशन में काफ़ी कम रहेगी जो कोई एडिक्शन नहीं कर रहे हैं, पर जो कर रहे हैं उनमें मल्टीपल टाइम्स ज़्यादा रहेगा, है ना।
जी। क्योंकि इसका अगर मैं आसान भाषा में समझाऊं इसको, जितना अगर मैं कहीं गलत हूं तो आप प्लीज़ मुझे करेक्ट कीजिएगा कि फॉर एग्जांपल अगर हमारे घर में एक बल्ब लगा हुआ है तो वो बल्ब वहाँ मौजूद है पर वो बल्ब बंद है।
हाँ।
सो बेसिकली वो बल्ब है वो हमारे अंदर कैंसर डेवलप होने की टेंडेंसी है कि जब तक वो सर्किट, हम जब तक हम स्विच ऑन नहीं करेंगे तब तक वो बल्ब नहीं जलेगा। और बेसिकली जो सिगरेट है और ऐसे एडिक्शन है वो स्विच का काम करते हैं कि वो जल्दी पूरा सर्किट, सर्किट पूरा हो जाएगा और कैंसर, कैंसर डेवलप होने के जो चांसेस हैं वो इंसान में बढ़ जाते हैं।
हाँ, डेफिनेटली। मैंने आपको बताया ना कि कैंसर के कॉज जैसे एक्सोजीनस एंडोजीनस कॉज रहते हैं।
जी।
आपने स्मोकिंग किया, उसके अंदर निकोटिन निकोटिनियम एक वर्ड जानते हैं, उसके अलावा मल्टीपल और डिफरेंट डिफरेंट केमिकल्स होते हैं जो आ, आ, सिगरेट और टोबैको के अंदर रहते हैं, और ये सारे केमिकल्स जब अंदर जाते हैं तो डेफिनेटली जो साइकिल्स रहती है, जो एक प्रॉपर प्रोलिफरेशन होता है, उन साइकिल्स को माइक्रोस्कोपिकल लेवल पे जा कर के और आ, सारी चेन को डिसरप्ट करके और प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं, तो वो वो एबनॉर्मल प्रोलिफरेशन स्टार्ट हो जाता है।
जी। तो अभी तक हमने बात की कि कैंसर क्या होता है, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं, कितने प्रकार के कैंसर्स होते हैं और कौन-कौन से लोग हैं जो हाई पोटेंशियल पेशेंट हैं या हाई पोटेंशियल रिस्क है जिनको कैंसर होने का। लेकिन अगर हम बात करें कि फॉर एग्जांपल ये सिम्टम मुझे दिख गए सर कि ये चीज़ शायद से एबनॉर्मल है या बहुत लंबे समय तक कोई सिम्टम मेरे साथ बना हुआ है, तो अगर मुझे टेस्ट कराना है तो फॉर एग्जांपल मलेरिया के लिए हमें पता है कि हमें सिर्फ ब्लड टेस्ट कराना है तो हमें पता पड़ जाएगा। कोविड के लिए हमें पता है कि स्वॉब टेस्ट है, नाक में एक छोटी सी वो स्वॉब जाएगी और उससे हमें पता चल जाएगा कि कोविड हुआ है या नहीं। वैसे कैंसर को डिटेक्ट करने के लिए अर्ली स्टेज पे या फिर एक नॉर्मल प्रोसीजर क्या है, कौन से टेस्ट या कौन से स्कैन्स होते हैं कैंसर के डिटेक्शन के लिए?
देखिए, हम स्क्रीनिंग टेस्ट की बात करें तो बॉडी में कुछ ऐसी मैलिग्नेंसीज हैं जिनके लिए प्रॉपर स्क्रीनिंग गाइडलाइंस हैं और उनको नॉर्मली एडवाइस किया जाता है।
जी।
लाइक कोई फीमेल को ब्रेस्ट के अंदर लंप है तो एक बोला जाता है कि नॉर्मल फीमेल को आफ्टर एज ऑफ फोर्टी अपने ब्रेस्ट को एनुअली स्क्रीन कराना चाहिए with the help of mammography.
okay.
और एक पैपिस्मियर टेस्ट होता है जिससे हम बच्चेदानी के मुंह के अंदर कोई प्रॉब्लम हो रहा है बच्चेदानी के, जिसे सर्वाइकल कैंसर बोला जाता है, तो हम उसको अर्ली स्टेज में या जीरो स्टेज में भी हम इन चीज़ों को डिसेक्ट कर सकते हैं।
जी।
जीरो स्टेज स्टेज वन के पहले भी एक स्टेज होती है जिसे जीरो स्टेज बोला जाता है।
ओ।
समटाइम्स इन सीटो बोलते हैं कि सेल्स के अंदर कुछ चेंजेस होंगे तो हम उनको डिटेक्ट कर लेते हैं और ऐसे पेशेंट हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाते हैं। तो उन फीमेल्स में पैपिस्मियर बोला जाता है। कुछ टेस्ट ऐसे हैं जिनमें लाइक पेशेंट को कंटिन्यूस कफ है तो उनको एक्सरे चेस्ट कराना है, पेट में कुछ लगातार प्रॉब्लम बना हुआ है तो उनको सोनोग्राफी कराना है, आ, एक प्रोस्टेट का प्रॉब्लम है तो सीरम पीएसए एक ऐसा टेस्ट होता है जिसको उनको आ, सीरम पीएसए का टेस्ट देख करके कि उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा हायर साइड में है तो वो एक प्रोस्टेट की मैलिग्नेंसी की डायरेक्शन में इंडिकेट करती है, तो हमको उसके बारे में सोचना है कि ऐसे बहुत सारे टेस्ट होते हैं।
जी। जी। जी।
तो मोस्ट ऑफ द टाइम जो टेस्ट होते हैं जब आप फिजिशियन से कोई भी प्रॉब्लम से मिलेंगे तो उसके अकॉर्डिंग सारी चीज़ें आपकी देखेंगे। उनको लग रहा है मुंह के अंदर छाला है तो डेफिनेटली उसका एक छोटा सा बायोप्सी लेंगे, सैंपल लेंगे और उसका वर्कअप करके हम उसको कंफर्म करेंगे।
सो प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग अलग-अलग टेस्ट मौजूद हैं।
प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग हम लोगों के पास डिफरेंट डिफरेंट टेस्ट टेस्ट होते हैं।
जी। आ, सर जैसे ये अब हमने बात करी, अभी आपने जिक्र किया था कि एक ज़ीरो स्टेज भी होती है, तो इतना हम सभी को पता है कि मल्टीपल स्टेजेस होती है कैंसर में, स्टेज वन, स्टेज टू, तो ये स्टेजेस किस चीज़ पर डिफ्रेंशिएट करती है? क्या ये टाइम पर डिफ्रेंशिएट होता है कि इतना समय बीत गया तो होगा, या फिर ये ट्यूमर के साइज पर डिपेंड करती है? क्या चीज़ है जो इन सबको डिफ्रेंशिएट करती है?
ये कैंसर की हम मॉर्फोलॉजी, उसकी पैथोफिजियोलॉजी के बारे में बात करें तो कोई भी ऑर्गन में कभी भी कोई कैंसर होता है तो उसकी स्टेजिंग के डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर्स होते हैं।
जी। ओके।
हमने पेशेंट का डिसीज़ का बायोप्सी सैंपल लिया है या उसका पेशेंट का पूरा वर्कअप किया, सीटी स्कैन किया, चेस्ट एक्सरे किया, तो पहले हम देखेंगे बायोप्सी के साथ या सर्जरी हुई तो पहले ये देखेंगे कि बीमारी का साइज़ क्या है, वो बीमारी आसपास कहाँ कहाँ फैली हुई है।
ओके।
जैसे जीभ में कोई किसी को टंग के अंदर प्रॉब्लम होता है और उसका हमको गले के आसपास कई बार नोट फील होता है, तो इससे ये पता चलता है कि डिसीज का स्प्रेड होकर के इस लेवल पर आ गया है, जो हम रेडियोलॉजिकली और पैथोलॉजिकली कंफर्म करते हैं। और उसके बेसिस पे सारा वर्कअप करने के बाद फिर ये डिसाइड होता है कि बीमारी की अलग अलग स्टेजिंग, उनके लिम्फ नोड मेटास्टेसिस, मतलब बीमारी आसपास कहाँ कहाँ जा चुकी है, उसके बेसिस पे फिर उसकी स्टेज का डिफाइन होता है कि स्टेज वन का डिसीज़ है, सिंगल नोड में है, एक ही साइड पर है तो स्टेज वन है, नोड्स में चली गई है तो स्टेज टू है, थोड़ा और बढ़ गई है मल्टीपल नोड में गया तो स्टेज थ्री है, और बॉडी के अंदर फैल गया है तो स्टेज फोर है। ये लेकिन हर ऑर्गन के लिए ये चीज़ें थोड़ा थोड़ा अलग होती हैं।
तो इतने सारे पैरामीटर्स हैं जिनके बेसिस पे ये कंक्लूजन निकलता है। This is something which is sounds very complicated, but जितना ही सुनाई देता है आई एम श्योर ये इसको जांचना उससे भी ज़्यादा कहीं कॉम्प्लिकेटेड टास्क है कि सुनने में काफ़ी आसान लगता है कि ये हमने इतने आसानी तौर पे इसे बांट दिया है, लेकिन ये कितना कॉम्प्लिकेटेड मैं इमेजिन भी नहीं कर पा रहा हूँ। So you you are doing such a tough job.
नहीं, No, मुझे लगता है कि investigation is not a big job.
Okay.
ऐसा नहीं होता है क्योंकि समटाइम्स पेशेंट्स के पास ये मैसेज जाएगा कि नहीं हम ट्रीटमेंट के पहले बहुत सारे टेस्ट करेंगे तो बहुत प्रॉब्लमेटिक होंगे, तो सिंपल से टेस्ट होते हैं, सारे टेस्ट ओपीडी बेसिस पे ही होते हैं।
Okay. जी।
Most of the time 90% problems में हम ओपीडी बेसिस पे पेशेंट को कॉल करते हैं। आइदर सीटी स्कैन हो या एमआरआई हो, चेस्ट एक्सरे हो, पेट का सोनोग्राफी हो, बायोप्सी हो, ये सारे जो कंफर्म करने के लिए, स्टेजिंग करने के लिए पैट स्कैन करके एक एडवांस टेस्ट होता है, ये सारे ओपीडी बेसिस पे होते हैं और इनमें कुछ पेशेंट को ऐसा बहुत बड़ा प्रॉब्लम भी नहीं आता है,
जी, बस मल्टीपल टेस्ट लेकिन सारे आसानी से हो जाते हैं।
बहुत इजीली हो जाते हैं।
जी सर, अ, कैंसर के जो इलाज की अगर अगर हम बात करें तो उसमें भी मल्टीपल तरीके हैं जो कि विद टाइम डेवलप हो चुके हैं कि पहले अधिकतर लोगों को सिर्फ कीमोथेरेपी के बारे में ही पता है क्योंकि सबसे ज़्यादा सुना इसके बारे में गया है, बताया इसके बारे में गया है।
हाँ। हम्म हम्म हम्म।
लेकिन अगर मेरे नॉलेज के हिसाब से अ, एक रेडियोथेरेपी है, एक रेडिएशन थेरेपी है, सॉरी रेडिएशन थेरेपी है एंड कीमोथेरेपी है और सर्जिकल प्रोसेस है, और इन्हीं के कॉम्बिनेशन से कैंसर को ट्रीट किया जाता है।
हाँ। हम्म।
ये तीनों प्रोसेस अपने आप में कैसे अलग-अलग फंक्शन करती हैं और आप कैसे ये डिसाइड करते हैं कि इस पेशेंट के लिए ये वाला तरीका सही है, इस पेशेंट के लिए ये वाला तरीका सही है?
ओके, देखिए, कैंसर मैनेजमेंट ऑलवेज एक मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच होता है।
जी।
इसका मतलब ये होता है कि बहुत सारे डिपार्टमेंट का इन्वॉल्वमेंट होता है। कैंसर की हम इस ट्रीटमेंट की ओवरऑल बात करें तो जनरली जो ट्रीटमेंट कैंसर के मैनेजमेंट में यूज़ किए जाते हैं, एक सर्जरी ट्रीटमेंट होता है, दूसरा रेडिएशन होता है, तीसरा कीमोथेरेपी होता है। आपने ऑलरेडी अभी बताया एक हार्मोन हार्मोनल ट्रीटमेंट होता है जिसमें कई बार इंजेक्शंस या टैबलेट्स दिए जाते हैं।
जी। ओके।
कुछ टारगेटेड ड्रग्स भी होती हैं, इंजेक्शंस के फॉर्म में दिए जाते हैं। पर मोस्टली जो लोगों के बीच में होता है कि सर्जरी, रेडिएशन और कीमोथेरेपी, हम तीन ट्रीटमेंट की मेन बात करेंगे। अब ये कौन से पेशेंट में कौन सा ट्रीटमेंट देना है, ये बेसिकली इस पे डिपेंड करता है कि पेशेंट को बीमारी कौन सी साइट पर हुआ है, उसका स्टेज क्या है, ये उसके according site, age, sometimes age is also a parameter कि कई बार पेशेंट के साथ कोई और प्रॉब्लम्स तो नहीं है, पर mostly stage and site determine करती है कि कौन से पेशेंट में कौन सा ट्रीटमेंट होगा और कौन-कौन से ट्रीटमेंट होंगे।
हम्म हम्म। okay.
सर्जरी और रेडिएशन की हम बात करें तो ये लोकल ट्रीटमेंट होते हैं।
जी।
इनका इफ़ेक्ट जो रहेगा जहाँ पे ट्यूमर था उसके आसपास ही रहेगा, उसी साइट पर उसका जो लोकल ट्रीटमेंट है जिसको हम बोलेंगे।
जी।
कीमोथेरेपी सिस्टमिक ट्रीटमेंट है, क्योंकि कैंसर की एक पॉसिबिलिटी होती है बॉडी के अंदर स्प्रेड होने की, तो उस पॉसिबिलिटी को भी हमको एड्रेस करना होता है कि बीमारी की स्टेज ज़्यादा है तो बॉडी में फ्यूचर में कहीं और भी आगे डिसीज जा सकता है, तो कीमोथेरेपी इंजेक्शंस के फॉर्म में दिया जाता है। रेडिएशन एक्सरेज या एनर्जी रेस होती हैं जिनसे ये ट्रीटमेंट दिया जाता है।
जी।
और सर्जरी तो आपको पता है कि उस ऑर्गन को रिमूव किया जाता है।
जी। सर, जैसे रेडिएशन के बारे में आपने बताया तो ये काफ़ी मिसकंसेप्शन है और मैंने काफ़ी लोगों से सुना भी है कि फर्स्ट ऑफ ऑल रेडिएशन जो नाम है <laughs> इससे काफ़ी डर जाते हैं लोग कि अरे ये तो लास्ट स्टेज पे दी जाती है या फिर ये ऐसी चीज़ है जो काफ़ी सुनाई तो देती है कि काफ़ी भयानक चीज़ है, लोग काफ़ी हिचकिचाते हैं इसे लेने से, लेकिन एक्चुअल ग्राउंड रियलिटी क्या है आज के टाइम में after so much of technological advancement?
हम्म। हाँ। हम्म। Basically radiation के बारे में मैं बात करूंगा तो मैं बेसिकली पब्लिक को भी इस चीज़ पे थोड़ा सा एड्रेस करना चाहूँगा। रेडिएशन को लेके, रेडिएशन फर्स्ट तो एनर्जी वेव्स होते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स होते हैं। रेडिएशन रेडिएशन को हर स्टेट में अलग-अलग नामों से लोग जानते हैं। आ, कुछ लोग इसको सिकाई बोलते हैं, कुछ लोग इसको बिजली बोलते हैं, कुछ लोग इसको लाइट बोलते हैं। पर इसमें कुछ ऐसा गर्म लगेगा या करंट के झटके लगेंगे ये सब नहीं होता है। ये सिंपल सा ट्रीटमेंट होता है, लाइक जो हम बॉडी में एक्सरे कराते हैं वैसे ही ट्रीटमेंट होता है। नॉर्मल एक्सरेज एनर्जी कम होती है तो डायग्नोस्टिक पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं, ये थोड़े ज़्यादा एनर्जी के रेस होते हैं इसलिए ट्रीटमेंट थेरेपेटिक या ट्रीटमेंट के लिए यूज़ किया जाता है। रेडिएशन में जो मिथ है लोगों के अंदर कि ये गर्म लगेगा, ठंडा लगेगा या इसके साथ रेडिएशन लेने से बीमारी बढ़ जाएगी, फैल जाएगी, आ, तो ये आ, मतलब बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न है लोगों के अंदर।
जी।
ऐसा कुछ भी रेडिएशन के साथ नहीं होता है। नो डाउट हर ट्रीटमेंट के कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं, चाहे सर्जरी हो, कीमोथेरेपी हो या हम सिंपल सा एक फीवर कम करने के लिए कई बार एंटीबायोटिक लेते हैं तो उसके साथ भी लूज मोशन हो सकते हैं।
जी बिल्कुल।
वैसे ही जो ट्रीटमेंट मैं दे रहा हूँ वहाँ पे उसका यदि इफेक्ट आएगा तो थोड़े साइड इफ़ेक्ट भी रहेंगे। वो साइड इफ़ेक्ट कहाँ पे ट्रीटमेंट दे रहे हैं, किस साइड पे रेडिएशन जा रहा है, उसके अकॉर्डिंग डिटरमाइन होता है।
I am sure ये भी पर्सन टू पर्सन भी डिपेंड करता होगा कि उसका इम्यूनिटी कितनी अच्छी है, वो सारी चीज़ें इस पर असर डालती होंगी।
डेफिनेटली हाँ। हम्म हम्म,
अ, सर ये सारी बातें हमने कैंसर के बारे में की है, लेकिन मैं एक ऐसी चीज़ है जो मैं जानना चाहता हूँ आपसे, अगर आप प्लीज़ कंफर्टेबल हो शेयर करने से तो प्लीज़ हमें बताएं, उससे हमें हम सभी को इंस्पिरेशन मिलेगी।
हाँ। हम्म हम्म।
कोई ऐसा कॉम्प्लिकेटेड केस जो आपके एक्सपीरियंस में अभी तक मेडिकल प्रैक्टिस में आपने ट्रीट किया हो, जो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड था, काफ़ी टफ था, लेकिन इवेंचुअली it succeeded, कोई अगर ऐसा केस है जिसके बारे में आप हमसे बात करना चाहें?
नहीं, ऐसे काफ़ी सारे केसेस आते रहते हैं। मुझे लगता है कि ये अच्छा क्वेश्चन आपने पूछा बिकॉज़ लोगों को लगता है कि कैंसर हो गया तो हम ठीक ही नहीं हो सकते हैं।
जी।
कॉम्प्लिकेटेड केस है और पेशेंट पूरी तरह से ठीक हो गया तो मुझे लगता है कि आ, लोगों को ये पता होना चाहिए कि कैंसर कॉम्प्लिकेटेड हो, एडवांस हो, उसके बाद भी लोग ठीक होते हैं। एक पेशेंट है, फीमेल पेशेंट है, जिनको अराउंड फिफ्टीन ईयर बैक मैंने पहले देखा था उनको, और उनका प्रॉब्लम था कि उनको आहार नली के नीचे के हिस्से का कैंसर था और उनका कैंसर काफ़ी ज़्यादा बड़ा हुआ था और बड़े हुए कैंसर के साथ पहले उनको कुछ कीमो डोज दिए गए, थोड़ा श्रिंक हुआ, बाद में उनको सर्जरी के लिए लिया गया। सर्जरी के क्योंकि बिकॉज़ उस डिसीज़ में पहले यही ट्रीटमेंट था कि पेशेंट की हम सर्जरी करेंगे और उसके बाद उनका रेडिएशन होगा।
जी।
बट सर्जरी के लिए जब ओपन किया तो पता चला कि डिसीज़ थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा हुआ है, जो रेडियोलॉजिकली कई बार डिटेक्ट नहीं हुआ था।
ओ।
फिर उस लेडी को आ, उन्होंने थोड़ा फिर क्लोज़ करना पड़ा क्योंकि इनकम्प्लीट सर्जरी का कोई मीनिंग नहीं होता है कि इतना सा पीस निकाल दिया।
जी।
तो वो उन्होंने उसको क्लोज़ किया। फिर उनका जब हीलिंग हुआ तो मैंने उनको रेडिएशन प्रोवाइड किया। रेडिएशन देने के बाद साथ में कुछ छोटे डोज कीमोथेरेपी के भी दिए। मेरे को लगता है कि वो पेशेंट आज फिफ्टीन सेवनटीन ईयर्स के बाद भी ठीक हैं, <laughs> पूरा एंजॉय करते हैं, सारा खा पी पाते हैं। तो मुझे अच्छा लगता है कि ऐसे पेशेंट्स रहते हैं जिनको ट्रीटमेंट दिया और जिनका इतना एडवांस डिसीज़ था कि माना जाता था कि इनकी लाइफ छः महीने या एक साल होगी, और वो छः महीने एक साल की जगह सिक्सटीन सेवनटीन ईयर्स से मैं उनको फॉलोअप में देखता हूँ तो मुझे अच्छा फील होता है कि ऐसे पेशेंट हों तो अच्छा लगता है। कभी भी बीइंग ए डॉक्टर एक पॉजिटिव फीलिंग ऑलवेज रहता है जब हम देखते हैं कि हमारे पेशेंट ठीक हो गए हैं और स्पेसिफिकली कैंसर पेशेंट जिनकी uh, को ठीक करने के बाद जब वो टेन टेन ईयर्स के बाद मिलने आते रहते हैं तो डेफिनेटली एक अच्छी फीलिंग आती है उनको देखने के बाद।
बिल्कुल सर। I am sure sir, बहुत ओवरवेलमिंग हो जाता होगा ये कि कोई किसी की जान आपने बचाई है, किसी का जीवन आपने बदल दिया है और ये आपके हुनर, आपके प्रैक्टिस, आपके पेशेंस का नतीजा है।
हाँ।
सर ये तो हमने बताया कि क्या पॉजिटिव इफेक्ट होता है, but I am sure sir कि कभी-कभी ऐसा भी टाइम होता होगा कि जहाँ पे आपको लगता होगा कि यू आर फीलिंग लो, कि कभी ऑब्वियस सी बात है कि हमारी पर्सनल लाइफ है तो कुछ पर्सनल स्ट्रेस है, सारी चीज़ें हैं, जो अलग अलग केसेस हैं इनका भी स्ट्रेस होता है। You have to be on your toes कि अगर आप किसी को ट्रीट कर रहे हैं कि कभी भी कुछ भी हो सकता है, you have to be ever ready in this case.
हाँ।
तो इन सारी सिनेरियोज को मैं एक डॉक्टर का पर्सपेक्टिव जानना चाहता हूँ, क्योंकि अभी तक हम सिर्फ सुनते हैं कि डॉक्टर ने ठीक कर दिया, लेकिन उस इंसान को ठीक करने के पीछे डॉक्टर की मेंटालिटी क्या होती है, वो कैसे मैनेज करते हैं चीज़ों को, मैं उसके बारे में जानना चाहता हूँ सर।
एक्चुअली जब कोई ये प्रोफेशन चूज करता है, मेडिकल प्रोफेशन, तो ये उसको पता होता है during MBBS, during post graduation.
जी।
जब हम लोग पोस्ट ग्रेजुएशन करते हैं तो हम लोगों का अराउंड ट्वेंटी फोर आवर्स का ड्यूटी रहता है और next day sometime thirty six hours का भी ड्यूटी होता है विदाउट ऑफ।
ओ।
आपको एक घंटे की नींद लेना है, दो घंटे का स्लीप लेना है, ऐसा हम लोगों का ड्यूरिंग पोस्ट ग्रेजुएशन कई बार फेज़ आता है। और बिकॉज़ उस टाइम हम लोगों को यही बताया जाता है कि पेशेंट को हर हाल में आपको देखना है, उनको मैनेज करना है। तो मुझे लगता है कि वो ड्यूरिंग जब आप उस एज में होते हैं, जब आप पढ़ रहे होते हैं, तो वो एक आ जाता है कि आपको अपनी प्रायोरिटीज़ को फिक्स रखना है, पेशेंट को आपको डेफिनेटली हमेशा फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखना है और रेस्ट ऑफ द जो भी थिंग्स हैं उनको little bit according to situation थोड़ा सा उसको आप आ, पीछे की कर सकते हैं, पर पेशेंट फर्स्ट होना चाहिए।
जी।
तो मुझे लगता है कि ऐसा होता रहता है कि कई बार फैमिली फंक्शंस होते हैं, कोई अर्जेंट अपने को लगता है कि उसमें जाना है और कोई पेशेंट सिक है तो डेफिनेटली उसको मिस करना होता है, क्योंकि पेशेंट को देखना फर्स्ट होता है।
जी। जी।
मुझे लगता है कि ठीक है हम लोग, लेकिन हम लोग को उसमें ज़्यादा पॉजिटिविटी फील होता है ना जब हाँ हाँ हाँ।
बिल्कुल sir, I can understand sir, ये जो कॉम्प्रोमाइज़ है ये वर्थ है उस चीज़ के लिए।
हम्म
Thank you sir for joining us and आपने इतनी सारी चीज़ें हमें बताई, बट जाने से पहले मैं एक सवाल पूछना चाहूँगा जो हमें हमारे जितनी भी ऑडियंस है उनकी तरफ से काफ़ी सारे सवाल आते हैं, तो एक सवाल उसमें से ये था कि अगर हम uh, जितने भी फॉरेन इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, जो भारत से आज काफ़ी बेहतर और आगे हैं, उनका स्पेसिफिकली अगर हम अगर हम कैंसर ट्रीटमेंट की बात करें तो उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, मेडिकल फैसिलिटीज़ है, कंपैरिजन में इंडिया आज के टाइम पे, आज के दिन में अगर हम बात करें तो कहाँ स्टैंड करता है, ये उनका सवाल है सर, मैं आपसे जानना चाहूंगा।
हम्म हम्म हम्म। देखिए मुझे लगता है कि अ, हमारा हेल्थ की बात की जाए, आईटी की बात पूरा वर्ल्ड जानता है इंडिया को, और मुझे लगता है कि हेल्थ के बारे में भी मैं आपको बताऊं कि यूएस का हो या यूके, यूरोप कंट्रीज़, यूरोपियन कंट्रीज़ का हो, वहाँ का भी हेल्थ मैनेजमेंट बहुत हद तक इंडियन डॉक्टर्स के ही हैंड्स में रहता है जो वहाँ पे मैनेज करते हैं।
जी। जी।
तो डेफिनेटली हमारे यहाँ की हेल्थ इंडस्ट्री काफ़ी बेटर है। आ, लोग अपने वर्क के लिए, अपने प्रोफेशन के लिए बहुत डिटरमाइंड रहते हैं और हम ओवरऑल कहीं भी किसी भी लेवल पे देखा जाए तो पीछे नहीं है। थोड़ा सा जो लैकुनी है, आ, मुझे लगता है कि आ, जब अभी एचसीजी कैंसर सेंटर में मैं वर्क कर रहा हूँ, हमारे चेयरमैन जो हैं मिस्टर जो अजय कुमार सर हैं उन्होंने मेरे को यही बताया था, हम लोगों को सबको एक बार कॉन्फ्रेंस में जब पहली बार उनसे डिस्कशन हुआ कि वो यूएस में काफ़ी टाइम स्पेंड किए।
जी जी। जी।
उन्होंने बोला कि इंडिया में बहुत अच्छा टैलेंट है, पर प्रॉब्लम होता था कि थोड़ा रिसर्च का इशू होता था कि हम लोग वहाँ पे ये रिसर्च करते हैं, वो पब्लिश होती है और वो लोग क्रेडिट ले जाते हैं रेस्ट ऑफ The World में।
हम्म। जी।
तो वो एचसीजी ने जो ये पार्ट स्टार्ट किया कि वो रिसर्च को भी काफ़ी वेटेज देते हैं कि हम हमारे यहाँ हमारी चीज़ों के साथ रिसर्च करें और हम अपने काम को ज़्यादा हाईलाइट करें। और मुझे लगता है कैंसर मैनेजमेंट में जो एक पॉजिटिव चीज़ है, हम रिसर्च की या रिसर्च इंस्टीट्यूट की बात करें तो जैसे टाटा मेमोरियल है या
जी, जी, जी।
जी सी आर आई है या H C G cancer centre की बात करूं तो ये इस तरह के ग्रुप्स हैं जो स्पेसिफिकली कैंसर पे ही वर्क कर रहे हैं और जो आ, हर लेवल पे कैंसर के मैनेजमेंट के लिए होना चाहिए कि एक जो सामूहिक या ग्रुप के साथ हम पूरे पेशेंट को, क्योंकि कंबाइंड एफर्ट है, तो जहां आप एक ही रूप के नीचे सारी चीज़ें पेशेंट को प्रोवाइड करते हैं तो मुझे लगता है हम पेशेंट के साथ एक प्रॉपर जस्टिस भी कर पाते हैं और उनको एक बेटर क्वालिटी ऑफ लाइफ भी दे पाते हैं। तो मुझे लगता है ये शायद आइडियल अप्रोच रहता है जो होना चाहिए।
तो ये ये अधिकतर लोगों के दिमाग में जो मिसकंसेप्शन रहता है।
Why you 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 Kushagra, you just imagine कि why always cancer hospital separate open किए जाते हैं, because this is the basic motto कि अलग एक साथ होगा तो हर लेवल पे हर पर्सन का एक परसेप्शन ये होगा कि यहाँ पे हर आदमी, चाहे वो सिक्योरिटी गार्ड हो या रिसेप्शनिस्ट हो या पैराक्लिनिकल या नर्सिंग या डॉक्टर या मैनेजमेंट, उन सब का विज़न सिर्फ कैंसर से रिलेटेड होगा ना, तो वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है।
जी। जी। जो क्योंकि इस जो मुझे समझ में आया है कि अगर अद, बहुत सारे हॉस्पिटल्स हैं, बहुत सारे अलग अलग इंस्टीट्यूशंस हैं जहाँ पे वो सिर्फ एक विंग होता है, एक डिपार्टमेंट होता है, बट अगर डेडिकेटेड हॉस्पिटल है तो उसकी वजह से I am sure patient को मल्टी डायमेंशनल ट्रीटमेंट मिलता है, साइकोलॉजिकल सपोर्ट मिलता है जो आप प्रोवाइड करते हैं, अलग अलग ट्रीटमेंट, टेस्ट और एडवांस टेक्नोलॉजी, वो सारी चीज़ें एक जगह मिल जाती हैं।
और हाँ।
So thank you very much sir for joining us.
hmm hmm
And जाते जाते आपकी तरफ से हमारी जनता को आप क्या कहना चाहते हैं जो भी अभी हमें देख रहे हैं, आ, उनको आपकी तरफ से कोई भी एक छोटा सा चेंज जो अपनी लाइफस्टाइल में वो ला सकते हैं, और मे बी पॉसिबल कि अगर पॉसिबिलिटी है कि कैंसर डेवलप हो सकता है या कोई बीमारी उनको लग सकती है तो उससे कैसे बचा जा सकता है उस एक स्टेप को, उस एक चेंज से।
देखिए, मैं बस यही बोलना चाहूँगा कुशाग्र में अपने जो भी लोग सुन रहे हैं उनके लिए कि कैंसर को लेके बहुत ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। कैंसर लाइलाज नहीं है, कैंसर का इलाज संभव है और बस ज़रूरत है आपको जागरूक होने की और अपनी बीमारी के बारे में अपने सिम्टम्स के अकॉर्डिंग बिना डर के डॉक्टर से मिलने की, क्योंकि आप जितने अर्ली स्टेज में कैंसर को हम देखेंगे ठीक होने की संभावनाएं उतनी ज़्यादा रहेंगी। कैंसर के लिए एक और स्लोगन बोला जाता है कि कैंसर का सबसे अच्छा क्योर है कि उसको हम प्रिवेंट करें।
जी।
मींस उसका मतलब ये है कि हम उसको आने से रोकें। रोकने के लिए आपको क्या करना है कि आपको जो कॉज हैं like tobacco, tobacco product, alcohol consumption, एक प्रॉपर अपनी healthy life style, proper food habits, इन सबको इम्प्रूव करना मुझे लगता है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी।
तो हम कैंसर से अपने आप को बचा भी सकते हैं और हम एक अच्छे समाज का निर्माण कर सकते हैं।
Thank you so much sir for joining us. And अब मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये सारी जो बातें हमने सुनी हैं, I am sure कि ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो हम सुनते हैं बट हमारी ज़िंदगी में हम उस पर अमल नहीं करते हैं, लेकिन कुछ ना कुछ चेंज तो लाना पड़ेगा बिकॉज बिना चेंज के रिजल्ट नहीं मिलता है। तो ऐसे ही बहुत सारे अवेयरनेस प्रोग्राम्स आपके लिए हम लाते रहेंगे, तो आप कहीं मत जाइए, देखते रहिए Digiana News पर संजीवनी।